सर हमारे टाइप prospectus, <clears throat> ध्यान दीजिएगा इस पे। सबसे पहला है हमारा sir deemed prospectus, section 25 deemed prospectus. क्या होता है sir deemed prospectus? Any document या कोई एडवर्टीजमेंट या कोई अनाउंसमेंट, मतलब बुकलेट फॉर्म में नहीं, एक शॉर्ट टाइम पे आपको ये बातें पता चल जाए, तो ऐसे prospectus को हम बोलेंगे डीम्ड prospectus, ठीक है। सेल्फ prospectus, जनरली हमारे prospectus की जो लाइफ होती है ना वो 90 डेज की होती है। अगर आपने एक बार prospectus इशू करा, सारे रिक्वायरमेंट फुलफिल किए, तो 90 दिन तक आप prospectus इशू कर दो पब्लिक को। अगर आपका टाइम ज़्यादा लग गया 90 दिन से, तो फिर दोबारा सारे कंडीशन फुलफिल करना पड़ेगा। लेकिन सेल्फ prospectus बनाया गया ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यानी बैंक के लिए, बैंकिंग कंपनी को अगर शेयर इशू करना है ना, क्योंकि बैंकिंग कंपनी ना बहुत ज़्यादा इसमें इन्वॉल्व रहती है, उन्हें साल में कई बार बॉन्ड्स इशू करने पड़ते हैं, कई बार उनको डिबेंचर्स, तो इस तरीके से मल्टीपल टाइम चाहिए होता है जरूरत। तो नॉर्मली सेल्फ prospectus बैंकिंग करनी, और इसकी लाइफ जो है ना, इसकी 1 ईयर लाइफ रहेगी, और कहां से फर्स्ट अलॉटमेंट जब खत्म होगा उससे 1 साल का दिया जाएगा। यानी जो बार बार फ्रीक्वेंटली काम कर रही है कि भैया इंटीमेट करो पब्लिक को, फिर से डिबेंचर लेके आए, फिर से बॉन्ड लेके आए, फिर से शेयर्स लेके आए, तो ये सिर्फ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और बैंकिंग के लिए है। तो वो कौन सा prospectus इशू करेगी सर? सेल्फ prospectus. अगला है sir red herring prospectus. Red herring, red herring, red herring, red herring का मतलब सिंपली है, मतलब कंफ्यूजन। कंफ्यूजन मतलब सर इसके अंदर आपको दो चीजें कभी भी नहीं मिलेगा, प्राइस और क्वांटिटी या फिर नंबर। प्राइस पता है कैसे देंगे? 120 से 130, यानी इसके बीच में कोई भी प्राइस हो सकता है, वो बिडिंग के हिसाब से होता है, जितना बिड करोगे, बिड का मतलब होता है आप बोली लगाने लगाओगे बेसिकली, इसलिए क्योंकि कंपनी को भी कई बार पता नहीं होता कि हम कितने का शेयर इशू करना चाहिए, कितने शेयर्स आपको मिलेंगे ये भी नहीं पता होता, एक लॉट दो लॉट, बस बोलता है आप खरीद लो बाद में हम देंगे। तो ऐसे prospectus जिसके अंदर ऐसी जानकारी इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन हो उसे बोलेंगे हम कौन सा, red herring prospectus. Last one average prospectus, ये समरी है, क्योंकि prospectus 200 पेजेस का होता है बेसिकली, तो इतना सभी को बांटूंगा, अगर एक लाख prospectus है एक लाख को बांटूंगा तो कंपनी का prospectus इशू करने में बड़ा खर्चा आ जाएगा। तो एक समरी कम पेजेस का बना लेते हैं, उसको देते हैं। लेकिन कोई पर्सन बोलता है नहीं मुझे डिटेल चाहिए, तो ही उसको डिटेल prospectus दिया जाएगा। तो ये समरी है। कॉस्ट बेसिकली कंपनी अपने कॉस्ट कटिंग के लिए इस prospectus का इस्तेमाल करती है। तो नॉर्मली आज के टाइम पे सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में और हर कंपनी ये वाला prospectus इशू कर रही है, ठीक है। तो चार टाइप हो गए जो आपने देखे। इसके बाद हम डीम्ड prospectus एक एक करके मीनिंग देख लेते हैं, लिखा हुआ है, समझ समझा तो दिया ही। चलिए सर आइए deemed prospectus. A deemed prospectus as this name suggest is deemed to be company, मतलब मान लिया जाएगा भाई तुमने ही इशू किया था ये prospectus. Simple term in a detail, a legal document होगा वो which content all information regarding the stock. एक डॉक्यूमेंट होगा जिसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन कंपनी के शेयर्स के होंगे, सिक्योरिटी के होंगे, that company offer to public, जो कंपनी पब्लिक को बोल रही है कि मेरी कंपनी के खरीद लो। तो इसको क्या बोला जाएगा सर? इसको बोला जाएगा हमारा डीम्ड prospectus. अगला है सर सेल्फ prospectus. क्या कहता है मीनिंग में? A self prospectus mean prospectus is issued by any financial institution, किसी भी तरीके का फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर बैंक। सर दोनों में क्या फर्क होता है? देखो बैंक का काम दोनों होता है, पैसे जमा करना भी और पैसे लोन पे भी देना। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का मेनली काम होता है पैसे लोन पे ही देना, ठीक है ना। तो any financial institution for bank, one or more issue of security, one or more मतलब या तो साल में एक बार या उससे ज्यादा करे। क्लास सिक्योरिटी स्पेसिफिक prospectus, और वो स्पेसिफिक prospectus होगा, एक से ज्यादा करे तो उसको सेल्फ prospectus बोलेंगे। प्रोविजन क्या है? एनी क्लास और class of company prospectus may be security of exchange board may be file self prospectus within a registered stage of first offer. क्या कहता है, कब होगा ये? जब हमारा first offer indicating a period not exceeding one year. First offer के जैसे ही खत्म, जैसे ही हमारा फर्स्ट ऑफर होगा ना, पहला ऑफर आईपीओ, उससे एक साल रहेगा आपका for the period validity such prospectus. यानी सिंपल सी बात है सर, आप साल में कई बार आपको शेयर्स वगैरह इशू करना पड़ता है तो आपको prospectus इशू करना पड़ेगा सेल्फ। लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि आप बैंकिंग या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही होना चाहिए। मैं एक सिंपल एजुकेशन कंपनी बनाता हूं और बार बार मेरा मन करता है prospectus, तब मैं ये नहीं कर सकता, ठीक है। इसकी लाइफ कितनी है सर? Life one year. बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन, इतना दिमाग नहीं लगाना। डीम्ड मतलब कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको दिया, सेल्फ मतलब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इशू करती है, इनको बार बार करना पड़ता है एक साल के लिए।
आगे देखा जाता है रेड हेरिंग prospectus, बड़ा सिंपल सा है। Red herring prospectus mean prospectus which does not include complete particular quantum, मतलब कितने नंबर और price of the security include. मतलब ऐसे डॉक्यूमेंट, ऐसा prospectus जिसके अंदर प्राइस और क्वांटम यानी क्वांटिटी मेंशन ना हो, उसे बोल देना कौन सा, red herring prospectus. Abridge prospectus क्या होता है? कहता है abridge prospectus is memorandum of containing such salient feature, मतलब कुछ ऐसे साइलेंट फीचर है of a prospectus may be prescribe thus it brief version. Brief का मतलब एक तरीके से version of the salient feature of the prospectus to cut the cost involve, मतलब ये एक समरी टाइप का है, ब्रीफ दे दिया जाता है। ब्रीफ का मतलब क्या होता है? समरी देना, कि ब्रीफली बता भाई, ब्रीफ बता दो इसका क्या है, ब्रीफिंग कर दो, तो जस्ट एक बता देना कि भाई ये कंपनी में है, फटाफट से ये काम कर लेना। In the pub in the publication of large number of prospectus, और ये बहुत बड़े नंबर में होता है, which has to company application form such debenture, तो ये फॉर्म वगैरह टाइप का है। अब क्या कहता है, provide every application form share debenture has to be accompanied with the average prospectus, वो भी एक तरीके से लीगल डॉक्यूमेंट है। प्रोवाइड फुल prospectus, उसे फुल prospectus तब दिया जाएगा जब पर्सन को जरूरत होगा, जब पर्सन आस्क करेगा, बोलेगा भाई मेरे को एक काम कर, इससे समझ में नहीं आई ज्यादा बातें, तो सारी डिटेल दे दे मुझे। जब ऐसा मांगेंगे तो उस टाइम पे क्या करेंगे हम, उस टाइम पे हम उसे मतलब नॉर्मल prospectus जो पूरे 200 पन्ने का एग्जाम्पल लिया था वो दे देंगे। आगे देखते हैं, the following cases however required to the average prospectus. कुछ व्हेन एप्लीकेशन फॉर्म इशू, जिनको जरूरत ही नहीं है कि बड़े अंडरराइटर को शेयर दे रहे हैं, तो अंडरराइटर तो सब चीज लेता ही है, उनको पेजेस पकड़ा दो भाई ये लो पढ़ लो, तुम्हें थोड़ी बहुत समरी दे दी हमने। एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, तो उनको भी जरूरत नहीं है कि सारी चीजें। कहता है कि the following however requirement average prospectus does not apply, मतलब अंडरराइटर को तो सारी बात पता ही है भाई, तुम क्या करोगे prospectus लेकर, तुम्हें कोई एवरेज एवरेज prospectus नहीं मिलेगा। एग्जिस्टिंग मेंबर, तुम्हें तो पता ही है सब, तो तुम क्या करोगे, तुम्हें भी नहीं मिलने दिएगा। अब मुद्दे की बात, अगर company make any default with the provision of section shall be liable to पचास हजार रुपए का फाइन दिया जाएगा डिफॉल्ट में, सेक्शन 33 और एक सेक्शन 36 भी है, अभी देखेंगे। यानी अगर इस वाले में डिफॉल्ट होते हो तो आपको पचास हजार रुपए का फाइन लगाया जाएगा।
तो यहाँ तक हमने क्या कवर कर लिया सर prospectus. एक बार फटाफट मेरे साथ आ जाइए। सर prospectus क्या होता है? prospectus का मतलब क्या है कि एनी काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट जो कि हम पब्लिक को देते हैं, रेड हेरिंग prospectus हो सकता है, सेल्फ prospectus हो सकता है, और साथ के साथ सब्सक्रिप्शन पब्लिक को हम बोले कि भाई मेरी कंपनी के शेयर इशू करो, इस टाइप का कोई डॉक्यूमेंट है तो उसे prospectus बोलेंगे कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद सर हमारा रिक्वायरमेंट क्या है? It must be dated, SEBI के अप्रूवल चाहिए, आपका एक्सपर्ट का कंसर्न चाहिए और डिस्क्लोजर भी सारे हमें देना पड़ेगा। इसके बाद सर prospectus कितने टाइप के होंगे? चार। एक होगा डीम्ड, एक होगा सेल्फ, एक होगा रेड हेरिंग, एक होगा आपका लास्ट एवरेज। डीम्ड क्या होता है? ये पूरा डिटेल नहीं होता, इश्तिहार वगैरह एडवर्टीजमेंट वगैरह देते हैं उसे डीम्ड बोल देते हैं। सेल्फ बैंकिंग कंपनी इशू करती है। रेड हेरिंग जहां प्राइस और क्वांटिटी नहीं होगा, एवरेज समरी होता है हमारा prospectus का। सबसे पहले डीम्ड prospectus क्या है सर? डीम्ड prospectus मतलब मान लिया जाता है कि ये prospectus ही है, अगर ऐसा कोई डॉक्यूमेंट दिया हो जिसके अंदर मैंने बोला हो कि आप मेरी कंपनी के शेयर खरीदिए, तो that is deemed prospectus. Sir self prospectus क्या होता है? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और बैंकिंग को बहुत बार अपने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करने पड़ते हैं, तो उसे बोला जाता है self prospectus. Sir red herring prospectus जहां पे क्वांटिटी और प्राइस ना मेंशन हो और हम बोले कि हम अपनी कंपनी के शेयर्स लेके आ रहे हैं, that is red herring prospectus. Average जो बड़ी बुकलेट वाली prospectus उसका समरी होता है, कुछ लोगों को जरूरत नहीं है, अंडर राइटर्स या फिर एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को, मेंबर मतलब एग्जिस्टिंग। तो ये था हमारा पूरा का पूरा टाइप ऑफ और मीनिंग ऑफ prospectus, ठीक है। इसके आगे हम क्या देखेंगे सर, किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ लेना। इसके आगे हम देखने वाले हैं एवरेज prospectus के बाद मिसलीडिंग, क्या क्या मिसलीडिंग है उसके रेमेडीज।